हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है मयंक और इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं Professional Ethics, one of the most important topic of audit. इसको अपने रिवाइज करेंगे। आज अपने करेंगे Schedule 1, कल अपने करेंगे Schedule 2। तो चलिए पहले एक बेसिक ओवरव्यू ले लेते हैं कि एक्चुअली Professional Ethics है क्या। ये जो नोट्स मैं यूज कर रहा हूँ आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। कमेंट सेक्शन में भी इसका लिंक अटैच्ड है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बेसिक ओवरव्यू मैं आपको अगर दूं तो FIRST SCHEDULE में टोटल 1 2 3 4 4 पार्ट्स है। हर पार्ट इंडिविजुअली डील करता है अलग-अलग तरीके से। कैसे, चलिए मैं आपको बताता हूँ। पार्ट 1 जो डील करता है वो डील करता है प्रोफेशनल मिसकंडक्ट किसके लिए, सीए जो प्रैक्टिस में, इसमें टोटल 12 क्लॉजेज है। पार्ट 2 है जो डील करता है प्रोफेशनल मिसकंडक्ट सीए जो सर्विस में है, यानी जो सैलरीड है उनके लिए, उनके लिए सिर्फ 2 क्लॉज है। और पार्ट 3 डील करता है प्रोफेशनल मिसकंडक्ट किसके लिए, मेंबर्स ऑफ इंस्टीट्यूट जनरली, यानी बोथ सर्विस वाले भी और प्रैक्टिस वाले भी या कोई भी है उसके लिए, हर एक सीए के लिए ये वाला चीज एप्लीकेबल होता है। इसमें 3 क्लॉज है। और ये अदर मिसकंडक्ट, ये देखो प्रोफेशनल मिसकंडक्ट पार्ट 3, पार्ट 4 क्या बोलता है अदर मिसकंडक्ट, ये भी किसके लिए, ये बोथ प्रैक्टिस में है या सैलरी में, कोई, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये दोनों के लिए एप्लीकेबल है। इसमें भी टोटल 2 क्लॉज है। तो टोटल कितने क्लॉज हो गए, 12 2 3 2। ओके, बस इतने ही क्लॉज अपने को करना है और ये अपना FIRST SCHEDULE ओवर हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो अपने कर रहे हैं FIRST SCHEDULE का पार्ट 1 जिसमें 12 क्लॉजेज है। चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। The FIRST SCHEDULE part 1, part 1 में टोटल 12 क्लॉज है। ये लाइन आपको हर एक क्लॉज के पहले लिखना है। तो मैंने क्या किया, जो कॉमन लाइन है उसको उठा के ऊपर ही डाल दिया कि बार बार क्यों लिखे, एक ही बार इसको लर्न कर लो और इसको हर क्लॉज के आगे लगा देना, सिर्फ और सिर्फ Schedule 1 पार्ट 1 के लिए। क्या है, a member of institute in practice shall be deemed to be guilty of professional misconduct if, ये लाइन हर जगह आपको लगानी है। A member of institute in practice shall be deemed to be guilty of professional misconduct if। तो मैंने क्या बोला आपको, बहुत सिंपल सी बात बताई है कि जो अपना FIRST SCHEDULE का पार्ट 1 है वो डील करता है जो कि प्रैक्टिस मेंबर्स उनके लिए, टोटल 12 क्लॉज है। तो क्लॉज नंबर 1 क्या बोलता है, allow any person to practice in his name as CA unless such person is CA in practice and in partnership or employment with him। यहाँ एंड है, ठीक है। तो किसी भी पर्सन को अलाउ नहीं करना है तुम्हारे नाम पे प्रैक्टिस करने के लिए। आप लोग अभी सीए बन जाओगे इस अटेम्प्ट में, इसके बाद आप लोग को एकदम भी अलाउ नहीं करना है किसी भी बंदे को प्रैक्टिस करने के लिए आपके नाम पे, अनलेस वो भी बंदा एक सीए हो प्लस, प्लस वो पार्टनरशिप या एम्प्लॉयमेंट में हो आपके साथ। यानी who can be allowed to practice in the name of CA, एक नॉन सीए कर सकता है क्या प्रैक्टिस आपके नाम पे? नहीं। एक सीए इन प्रैक्टिस कर सकता है क्या आपके नाम पे प्रैक्टिस? बिल्कुल, आपके या आपके फर्म के नाम पे, ठीक है।
पर वो आपका पार्टनर होना चाहिए या एम्प्लॉय होना चाहिए। कोई भी सीए जो आपका पार्टनर और एम्प्लॉय नहीं है वो अलाउड नहीं है, सिंपल सी बात है। तो अलाउ नहीं करना है किसी भी बंदे को प्रैक्टिस करने के लिए आपके नाम पे, अनलेस वो बंदा सीए है प्लस वो या तो पार्टनरशिप में या एम्प्लॉयमेंट में है आपके साथ। A member institute in practice shall be deemed to be guilty of professional misconduct if he allows any person to practice in his name as CA unless such person is CA in partnership, sorry, CA in practice and in partnership or employed by himself. Very much simple. चलो आ जाओ क्लॉज 2 में, बोला इजी है। क्लॉज 2 बोलता है देना नहीं है, हैं? क्या नहीं देना है बता रहा हूं ना आपको, कमीशन और ब्रोकरेज नहीं देना। कमीशन और ब्रोकरेज मत देना यार, सीए हो कमना यार, क्या तुम कमीशन ब्रोकरेज देने की बात कर रहे हो। पे और एग्री टू पे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, या तो डायरेक्टली या तो इनडायरेक्टली। क्या नहीं देना, शेयर नहीं देना, कमीशन नहीं देना, ब्रोकरेज नहीं देना, बट कहां से नहीं देना है, फ्रॉम द प्रॉफिट और loss of his professional business, from the profit और loss of his professional business. मतलब, मतलब ऐसे बोलता है कि एक सीए है, ठीक है, वो किसी बंदे के पास ऐसे जाके नहीं बोल सकता कि तुम मेरे को ये काम दिलवा दो, बदले में मेरे को जितना फीस मिलेगा उसका 10% मैं तुमको ऐसा कमीशन दूंगा। ये मत करना यार, अच्छा नहीं लगता सीए लोग के ऊपर, तो ये चीज मत करना। ये कहाँ लिखी हुई है, क्लॉज 2 में। देना नहीं है, क्या नहीं देना, शेयर कमीशन या ब्रोकरेज नहीं देना, किसमें, तुम्हारा प्रॉफिट और लॉस में, सिंपल। बट दे सकते हो, ओके, किसको दे सकते हैं, मेंबर ऑफ आईसीएआई, कोई सीए है, ठीक है, अगर तुम उससे कोई काम ले रहे हो और इन उसके लिए तुमको उसको कमीशन देना पड़ रहा है तो वो अलाउड है यार, सीए के लिए सब अलाउड है। कोई तुम्हारा पार्टनर है, ऑब्वियसली उसके साथ तो तुमको शेयर करना ही पड़ेगा। कोई लीगल रिप्रेजेंटेटिव है, अगर मर गया है, फॉर डेथ हो गई है, उसका कोई लीगल रिप्रेजेंटेटिव आए तो उसके साथ भी तुम शेयर कर सकते हो। मेंबर ऑफ प्रोफेशनल बॉडीज, अच्छा तुम CS, CMA, lawyer, architect, actuaries, इन लोग के साथ भी शेयर कर सकते हो। इन लोग को क्यों डाला हुआ है आगे बताता हूँ, इसके लिए भी एक रीजन है। या कोई भी बंदा जो प्रिस्क्राइब क्वालिफिकेशन का, यानी एमबीए, बीटेक, इन लोग के साथ शेयर कर सकते हो। तो मैंने क्या बोला, a member of institute in practice shall be deemed to be guilty of professional misconduct if he pays or agrees to pay share, commission, brokerage directly or direct, directly or indirectly in profit or loss of his professional business other than, मतलब किसके साथ शेयर कर सकते हो, प्रोफेशनल मिसकंडक्ट नहीं बोलेंगे। किसके साथ, मेंबर ऑफ आईसीएआई के साथ नहीं, सीए के साथ शेयर कर सकते हो, अपने पार्टनर के साथ कर सकते हो, लीगल रिप्रेजेंटेटिव के साथ कर सकते हो, CS, CMA, lawyer, architect, actuary, इन लोग के साथ कर सकते हो, यानी मेंबर्स ऑफ प्रोफेशनल बॉडीज लोग के साथ कर सकते हो। किसी के पास प्रिस्क्राइब्ड क्वालिफिकेशन है तो उसके साथ कर सकते हो। प्रिस्क्राइब्ड क्वालिफिकेशन में कौन है, एमबीए है, बीटेक है, ये लोग है, ठीक है।
नेक्स्ट आता है sale of goodwill on death of proprietor to another eligible member of institute. क्या होता है आपका प्रोप्राइटरशिप, आपका मान लीजिए किसी मिस्टर एक्स का प्रोप्राइटर फर्म है और क्या हो गया कि वो सी एस इन प्रैक्टिस थे, अब उनकी डेथ हो गई, तब उनकी जो वाइफ है अब वो तो प्रैक्टिस नहीं कर सकती है क्योंकि समझ लो वो सीए नहीं है या उनको प्रैक्टिस नहीं करना, कोई भी रीजन है, तो वो क्या करेंगे कि जो तुम्हारा फर्म का गुडविल है उसको सेल कर देंगे दूसरे सीए को। तो क्या ये अलाउड है? हाँ ये अलाउड है, ये किया जा सकता है, बट इसके लिए आपको आईसीआई का परमिशन लेना पड़ेगा वन ईयर ऑफ डेथ, यानी जिस दिन डेथ हुई वहां से एक साल के अंदर आईसीआई का परमिशन ले लेना ट्रांसफर करने से पहले। और अगर कोई डिस्प्यूट है रिगार्डिंग द गुडविल, मतलब प्रोप्राइटर से रिलेटेड कोई भी डिस्प्यूट है, तो उस डिस्प्यूट को भी इंटीमेट कर देना आईसीआई को वन ईयर ऑफ डेथ, मरने के एक साल के अंदर अंदर तक इंटीमेट कर देना आईसीआई को कि इसमें भैया डिस्प्यूट चल रहा है लेकिन हम इसको बेचेंगे, ऐसे करके तुम आईसीआई को इंटीमेट कर देना। तो सेल ऑफ गुडविल अलाउड है। प्रोप्राइटर का अगर डेथ हो जाता है तो उसका जो बिजनेस है उसको सेल कर देता है ना, क्योंकि वो विडो फिर अपना घर कैसे चलाएगी, तो क्या करती है उसको सेल करना चाहती है, बट वो सेल किसको कर सकते हैं इस चीज़ का भी आपको ध्यान, खासा ध्यान रखना है कि another eligible member of institute, यानी एक सीए को ही सेल कर सकते हो और किसी को नहीं सेल कर सकते हो। उसके लिए भी आईसीआई का परमिशन चाहिए वन ईयर ऑफ डेथ के अंदर, ठीक है, सिंपल है। तो क्लॉज टू क्या बोलता है, देना नहीं है। क्लॉज वन क्या बोलता है, क्लॉज वन बोलता है कि आपको अलाउ नहीं करना आपके नाम पे किसी और को प्रैक्टिस करने देना अनटिल अनलेस वो सीए प्लस आपका पार्टनर है या आपका एम्प्लॉय है। और क्लॉज टू बोलता है देना नहीं है, क्या नहीं देना, शेयर कमीशन ब्रोकरेज मत दे देना अपने प्रोफेशनल फीस से, लेकिन किसको दे सकते हो, सीए को दे सकते हो, सीएमए, लॉयर, आर्किटेक्चर, एक्चुअरी इन लोग को दे सकते हो, एमबीए वगैरह को दे सकते हो, पार्टनर को दे सकते हो। अच्छा, सेल ऑफ गुडविल कर सकते हैं क्या प्रोप्राइटरशिप फर्म का? बिल्कुल कर सकते हैं, पर एक सीए को ही करना और आईसीआई का परमिशन ले लेना एक साल के अंदर। Very good, very much simple. चलो स्टार्ट करते हैं आगे। क्लॉज थ्री, क्लॉज टू बोला देना नहीं है, क्लॉज थ्री बोला लेना भी नहीं है, लेना नहीं है, क्या नहीं लेना, एक्सेप्ट्स और agree to accept any part of profit from person who is not a member. Since तुम किसी और को दे नहीं सकते हो तो तुम किसी और से ले भी नहीं सकते हो, तुम किसी और को दे नहीं सकते हो क्लॉज टू में, तो क्लॉज थ्री में तुम किसी और से ले भी नहीं सकते हो, बट तुम किससे ले सकते हो, member of professional bodies, prescribed qualification and who is not member, मतलब एक सीए से तो ले ही सकते हो। तो किससे ले सकते हो, एक सीए से ले सकते हो, सीएमए, सीएस और लॉयर, आर्किटेक्चर जो ऊपर पढ़ के आए वो लोग, या प्रिस्क्राइब्ड क्वालिफिकेशन, एमबीए, बीटेक, ये लोग से ले सकते हो। इन शॉर्ट इसका ही अपोजिट है यार, अगर इसको दे सकते हैं तो ये लोग अगर ले सकता है तो उसके लिए भी तो क्लॉज बनाना पड़ेगा ना, तो वो क्लॉज नंबर थ्री है, उसका ही उल्टा, ऊपर दे नहीं सकते हो बट इन इन लोग को दे सकते हो, तो जिन जिन लोग को दे सकते हो उनको लिए लेने के लिए भी तो क्लॉज बनाना पड़ेगा ना, तो उनको लेने के लिए जो क्लॉज है वो क्लॉज थ्री है, सिंपल सी बात है। अच्छा, referral fee amongst the member क्या होता है, एक सीए होता है, वो क्या करता है, बोलता है कि तुम जाओ उस पार्टी का audit कर दो, बदले में तुम मेरे को इतनी रेफरल फीस दे दो। रेफरल फीस क्या होता है, मैंने तुमको रेफर किया तो बदले में तुम मेरे को कुछ दो, तो ये चीज अलाउड है। Referral fees among member, it is not prohibited for a member in practice to charge referral fees, being fees obtained by member in practice from another member in practice in relation to referring a client to him. यानी अगर मैं तुमको एक क्लाइंट रेफर कर रहा हूँ, एक सीए इन प्रैक्टिस दूसरे सीए इन प्रैक्टिस को अगर कोई क्लाइंट रेफर कर रहा है तो उस रेफरल के लिए वो चाहे तो एक फीस चार्ज कर सकता है उस मेंबर इन प्रैक्टिस से, ये बोला है इसमें। तो क्लॉज वन क्या बोला था, आप अलाउ नहीं करना है प्रैक्टिस करने के लिए। क्लॉज टू बोलता है देना नहीं है। क्लॉज थ्री बोलता है लेना भी नहीं है, बट किन किन लोगों से लेना है वो याद रखना। क्लास फोर बोल रहा है जुड़ना नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है। Enter into partnership with person in India या आउटसाइड इंडिया, ना तो इंडिया में ना तो इंडिया के बाहर। Other than a CA in practice, जो सीए इन प्रैक्टिस है तुम सिर्फ उसी के साथ ही पार्टनरशिप कर सकते हो। Member of professional body having prescribed qualification, actuary, architect, CMA, lawyer, जो ऊपर सीएस ये सब पढ़ गया है वो सारे। A person whose qualification is recognised by CG और काउंसिल। तो क्या बोलता है क्लॉज फोर पार्टनरशिप की बात करता है, जुड़ना नहीं है। किसके साथ नहीं जुड़ना है तुमको, किसी भी बंदे के साथ नहीं जुड़ना है other than a CA in practice और तुम्हारा और तुम्हारा मेंबर ऑफ प्रोफेशनल बॉडीज यानी CMA, CS, lawyer, architect, actuary, ये लोग, और या तो प्रिस्क्राइब क्वालिफिकेशन जो सीजी बोलेगा या काउंसिल जिसको रिकॉग्नाइज करेगा वो वाला। तो ये याद रखना ध्यान से, ठीक है। ये केस लॉ अभी नहीं समझेगा, ये थोड़ी देर बाद समझेगा, इसको एक बार के लिए होल्ड पे रखूं। नीचे आ जाओ क्लॉज फाइव में। अच्छा, क्लॉज फाइव और सिक्स दोनों साथ में करते हैं, ठीक है, कंफ्यूज मत होना दोनों में। दोनों में बारीक डिफरेंस है जो तुमको अच्छे से समझना पड़ेगा और उसको तुमको एग्जाम में अप्लाई करना पड़ेगा। Five, six, seven most important clause है, सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसी में से आते हैं और बहुत ही ईजी है, ठीक है। अभी तक तो पूरा ही ईजी था। सबसे पहले क्लॉज नंबर वन क्या था, फर्म नेम यूज नहीं करना। क्लॉज टू क्या, देना नहीं है। क्लॉज थ्री क्या, लेना नहीं है। क्लास क्लॉज फोर क्या है, जुड़ना नहीं है। क्लॉज फाइव क्या है, secure professional work through person other than partner और एम्प्लॉय और means that are not open for CA. यानी आपको काम लेना नहीं है, आपको काम लेना नहीं है अदर देन अपने पार्टनर और एम्प्लॉय। यानी अगर आपका एम्प्लॉय कोई काम लेकर आए तो आप उसको ले सकते हो, कोई पार्टनर आपका लिए काम लेकर आए आप उसको ले सकते हो, और किसी तरीके से आप काम नहीं ले सकते हो। और कोई ऐसा मीन्स ओपन मत, अ, कोई ऐसा मीन मत, अ, यूज कर लेना जो ओपन नहीं है सीए के लिए। एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, उसने क्या किया, रोट किया various letter to officer of different army canteen giving detail about him and his experience, his partner and office, his partner and office and the norms for charging audit fees. काफी सारी चीजों का उल्लंघन कर दिया इन्होंने, तो वो गिल्टी हो जाएँगे for violation of clause five and six. अभी सिक्स समझते तब बहुत अच्छे से समझे।
सिक्स बोलता है काम मांगना नहीं यार, कम ऑन यार, रिस्पेक्ट की बात है, कम ऑन सीए हो, काम मत मांगो जाके, अच्छा नहीं लगता है। तो बोलता है काम मत मांगो, सॉलिसिट प्रोफेशनल वर्क डायरेक्टली और इनडायरेक्टली थ्रू। कैसे नहीं मांगना है काम? एडवर्टीजमेंट, बड़ा सा बोर्डिंग में छपवा देना अपने नाम का, सी ए इन प्रैक्टिस, ये फलाना धमाका ये करते हैं, नहीं नहीं भैया ऐसा मत करो यार, अलाउड नहीं, अच्छा नहीं लगता है। कोई सर्क्यूलर के थ्रू भी अपना नाम प्रचार नहीं कर सकते हो, ये एक्चुअली प्रचार से रिलेटेड, मतलब अपना तुम बखान नहीं कर सकते हो। पर्सनल कम्युनिकेशन के लिए तुम नहीं बोल सकते हो कि भैया हम सीए आके मेरे साथ काम कर लो। इंटरव्यू में तुम नहीं बोल सकते हो कि हम सीए हैं, अदर मीन से नहीं बोल, तुम बोल सकते हो तुम सीए हो, पर तुम ये नहीं बोल सकते हो कि मेरा एक फर्म है, हम लोग फर्म में ये काम करते हैं, तुम आके मेरे को काम दो। तुमको सॉलिसिट नहीं करना है प्रोफेशनल वर्क। दो तुम ये बोल सकते हो तुम सीए हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर तुम ये नहीं बोल सकते मैं सीए इन प्रैक्टिस हूँ, मेरा ये फर्म है, तुम आके मेरे से ये वाला काम करो। अगर तुम ऐसा करते हो तो तुम क्लॉज सिक्स में आ, मतलब गिल्टी हो जाओगे, ठीक है। तो तुमको सॉलिसिट नहीं करना है प्रोफेशनल वर्क डायरेक्टली और indirectly through advertisement, circular, personal communication, interview या other means, except except from CA in practice. भाई भाई यानी सीए से दूसरा सीए काम मांग सकता है, सीए इन प्रैक्टिस से दूसरा सीए इन प्रैक्टिस काम मांग सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ऑब्वियसली एक सीए ही दूसरे सीए का हेल्प करेगा, बट किसी और से मत मांगना तो अच्छा नहीं लगता है। क्या आप टेंडर को रिस्पॉन्स कर सकते हो? क्या कोई भी अगर टेंडर आए क्या आप उसको रिस्पॉन्ड कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। मिनिमम फीस प्रिस्क्राइब्ड होना चाहिए इन टेंडर डॉक्यूमेंट इटसेल्फ। अगर उसमें उस टेंडर में मिनिमम फीस है, मैक्सिमम नहीं बोल रहा हूँ, मिनिमम फीस है, तो उस टेंडर को तुम रिस्पॉन्ड कर सकते हो। और ओपन टू सीए और अदर प्रोफेशनल इंक्लूडिंग सीए, और वो ओपन होना चाहिए सीए को या अदर प्रोफेशनल इंक्लूडिंग सीए, यानी इन शॉर्ट ओपन होना चाहिए सीए के लिए, ठीक है। या तो उसमें मिनिमम फीस होना चाहिए या तो वो ओपन होना चाहिए सीए के लिए। ये दोनों सिनेरियो में तुम टेंडर को रिस्पॉन्ड कर सकते हो। याद रखना यहाँ और है एंड नहीं है। गाइडलाइंस ऑन सॉलिसिटेशन, देखो काम मांगने के लिए भी कुछ गाइडलाइंस दिया हुआ है, उसको फॉलो करना है, ठीक है। Roving inquiry is not allowed. Roving inquiry समझते हो, जा जाके काम मांगना हजार जगह, इधर जाके इधर जाके इधर जाके पूछना काम है क्या, काम है क्या, काम है क्या, यार ऐसे मत कर यार, सीए एक रेपुटेशन उसमें मतलब अफेक्ट पड़ता है, लगता है क्या क्या सीए इसके पास काम ही नहीं है, सीए क्या प्रोफेशन है, ऐसे करके, तो इसीलिए इसको अलाउड नहीं किया गया। रोविंग इंक्वायरीज अलाउड नहीं है। फीस कोट करना अलाउड है, तुम अपना फीस कोट कर सकते हो, पर स्केल कोट नहीं कर सकते हो। कितना से इतना रिटर्न लगाया तो सौ रुपया पर रिटर्न, इतना से इतना लगाया तो पंद्रह सौ पर रिटर्न, नहीं नहीं ऐसा नहीं होता है, ऐसा मत कर देना। पब्लिक इंटरव्यू दे सकते हो क्या? बिल्कुल टीवी वगैरह कहीं पे भी आ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बट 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 If it does not amount to publicity, सिर्फ पब्लिसिटी क्रिएट नहीं होना चाहिए। एक सीए की जिम्मेदारी होनी चाहिए कि वो हर जगह जब भी किसी भी पब्लिक प्लेटफॉर्म में जाए तो वो एक सीए इंस्टीट्यूट, जो अपना सीए इंस्टीट्यूट है आईसीएआई, उसको प्रमोट करे, अपने आप को कतई प्रमोट ना करे। ये एकदम भी अलाउड नहीं है। क्लॉज 6 में आपको प्रोफेशनल मिसकंडक्ट लगा दिया जाएगा। सेक्शन 144 रिप्रेजेंटेशन, याद है कि जब सीए को निकाल देते तो उसके पास एक ऑप्शन होता है रिप्रेजेंटेशन करने का कंपनीज एक्ट में 140 सबसेक्शन 4 में, तो उसमें भी एक गाइडलाइन है क्या कि उसमें नीडलेस पब्लिसिटी मत करना और काम मत मांगना। ये भाई हमको मत निकालो, हमको काम दे दो, मेरे पास काम नहीं है। नहीं यार ऐसे मत करो, कम ऑन सीए हो, कम ऑन, थोड़ा सा डिग्निफाइड मैनर में इसको रखो। अच्छा, आप अगर कंपनीज एक्ट का ये वाला कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना, कोई भी क्वेश्चन अगर आप देखोगे, उस क्वेश्चन का आंसर में आपको ये पॉइंट जरूर दिखेगा। उसमें ये पॉइंट कंपनीज एक्ट में नहीं लिखा है, ये पॉइंट कहाँ लिखा हुआ है, ये पॉइंट यहाँ लिखा है क्लॉज 6 में पार्ट 1 Schedule 1 का, कि not use for needless publicity या soliciting word and should be put in a dignified manner. Member advised to abstain from advertising their association with coaching या teaching activity through hoarding, poster, banner or by any other means. However, such member may put outside their coaching or teaching premises sign, signboard mentioning the name of coaching institute, contact details and subject taught therein. तो इसमें सिंपल सी बात बोलता है कि अगर आप सीए इन प्रैक्टिस हो, इन दैट सिनेरियो आप किसी भी कोचिंग सेंटर से अगर अटैच्ड होते हो तो जा जाके आपको बखान नहीं करना है कि आप इस कोचिंग सेंटर से अटैच्ड हो वगैरह, बस उस कोचिंग सेंटर के बाहर आप लिखवा सकते हो कि आप सीए हो और आप ये सब्जेक्ट पढ़ाते हो और आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स वगैरह वहां पे लिख सकते हो, बस इतना ही कर सकते हो, तब जाके प्रचार नहीं कर सकते। यानी एक नॉन सीए मतलब, मतलब जो सीए प्रैक्टिस में नहीं है वो चाहे तो अपना प्रचार कर सकता है, पर जो सीए प्रैक्टिस में है वो अपना प्रचार नहीं कर सकता है ट्यूशन सेंटर का। याद रखना इस चीज को, ट्रिकी है। चलो कुछ केस लॉज देख लेते हैं, क्या बोलता है। एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, उसने क्या किया, wrote several letter to assistant registrar for allotment of audit work. काम मांग सकते हैं, सॉलिसिट कर सकते हैं, क्या वर्क लेटर लिख के नहीं कर सकते। हेल्ड गिल्टी प्रोफेशनल मिसकंडक्ट कहाँ पे, 6 में और 5 में भी आ जाएगा। Approach the principal of secondary school to the principal for his appointment as auditor of that school. और चार्टर्ड अकाउंटेंट ने क्या किया, मिस रिप्रेजेंट किया कि प्रीवियस ऑडिटर को that he has been offered appointment. यहाँ क्या वो प्रिंसिपल के पास गया, काम मांगा और यहाँ पे क्या बोल रहा है, दूसरे जो प्रीवियस ऑडिटर था उसको ऐसा दिखाया कि उसको काम मिला है, स्कूल खुद उसके पास आई थी, बट ऐसा तो हुआ नहीं था। In this scenario he will be guilty of professional misconduct under clause 6।
एडवर्टीजमेंट कर दिया आपने न्यूज़पेपर में, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल कर सकते हो, बस फर्म का नाम नहीं आना चाहिए। बट इन्होंने क्या किया, congratulated on the occasion of opening ceremony of his office, अपने ऑफिस के ओपनिंग सेरेमनी के लिए कॉन्ग्रेचुलेशंस मैसेज ऐसे इन्होंने न्यूज़पेपर में दिया, तो ये गिल्टी हो गए। एडवर्टीजमेंट पब्लिश्ड इन न्यूज़पेपर, ठीक है, बट उसमें उन्होंने क्या लिखा, service in matter of accounts, income tax, labour law, law matters and management service, ऐसा करके उन्होंने वहाँ पे लिखवा दिया लाइक, तो ये क्या हो गया, ये काम मांगना हो गया। तो ये क्या हो जाएँगे, ये क्लॉज सेवन में तुम्हारा गिल्टी हो जाएँगे। क्लॉज सेवन क्या होता है, एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड है क्लॉज सेवन, ठीक है। तो सिक्स और सेवन और फाइव ये एकदम साथ साथ चलते हैं, इसमें बहुत बारीक डिफरेंस होता है जो आपको समझना पड़ेगा। सबसे आपको की ट्रिक बताऊँगा जब अभी क्लॉज सेवन करेंगे तब बताऊँगा। और फाइव और सिक्स में तो आपको डिफरेंस समझ में आ ही गया होगा। फाइव क्या बोलता है, फाइव बोलता है सिक्योर प्रोफेशनल वर्क, काम लेना नहीं है। और क्लॉज सिक्स बोलता है काम मांगना नहीं है, लेना नहीं है मांगना नहीं है, दोनों में एक बारीक डिफरेंस होता है, आपको समझ में आ जाएगा जब आप क्वेश्चन पढ़ोगे। तो यहाँ पे आ जाओ, और यहाँ पे जैसे क्लॉज सेवन है तो क्लॉज सेवन और सिक्स साथ साथ चलता है, आप चाहो तो सेवन सिक्स दोनों एक साथ किसी में भी लिख सकते हो। अगर एडवर्टीजमेंट है तो सेवन सिक्स दोनों रेफर कर सकते हो आप। एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, उन्होंने सेंड किया new year greeting card bearing his name and qualification, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बट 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 उसमें उन्होंने क्या गलती कर दी, ऑल्सो कंटेंट, मतलब ग्रीटिंग कार्ड भेज सकते हो, अपना क्वालिफिकेशन लिख सकते हो, अपना नाम लिख सकते हो, लेकिन आप उसमें ये लिख दियो list of super hit books written by Suresh D Chauhan, guide to win girls income tax raid, ऐसे करके इन्होंने कुछ भी लिख दिया, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, अपना बखान किया, बखान करना अलाउड नहीं है। अपना प्रोफेशनल आप अगर उसको बता रहे हो तो इसका मतलब हो गया कि आप सोलिसिट कर रहे हो वर्क, तो आप सोलिसिट नहीं कर सकते हो वर्क, और प्लस आपने अपना बखान किया है, क्लॉज सेवन is related to बखान, बखान मीन्स आप अपना तारीफ नहीं कर सकते हो जिससे ऐसा लगे कि आप काम मांग रहे हो या अपना, अपना मतलब आप अपनी तारीफ नहीं कर सकते, इन शॉर्ट अगर ये बोलूँ तो, ठीक है। तो आप क्लॉज सिक्स और सेवन जाओगे तो मैंने देखा, ध्यान से दो, कहीं पे भी तारीफ हो रही है, एडवर्टीजमेंट हो रहा है, एडवर्टीजमेंट कहीं पे भी हो रहा है तो सेवन भी आ रहा है सिक्स के साथ, तो सिक्स और सेवन साथ साथ चलते हैं, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। Where a chartered accountant had addressed an undated but signed letter to bank requesting for empanelment his im, empanelment of his firm as an auditor. Member of Parliament ने भी लेटर भेजा, बाप रे बाप, बहुत सोर्सफुल आदमी है। अच्छा, फिर भी इसको गिल्टी कर देंगे, वो भी किसमें, क्लॉज सिक्स में, चूँकि काम मांग रहा है, काम मांगना तो अलाउड है ही नहीं। कुछ इलस्ट्रेशन देख लेते हैं। एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, उसने पब्लिश किया एक book and gave his personal details as author. यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक कर सकते हो, यहाँ पे प्रोफेशनल मिसकंडक्ट कतई नहीं होगा। प्रोफेशनल मिसकंडक्ट इनको कहाँ लगेगा, इनको लगेगा the details also mentioned his professional experience, ये नहीं करने का था, ये गलती हो गई। तो क्लॉज सिक्स सेवन दोनों में चले जाओगे तुम।
A firm of chartered accountant created a website XYZ Limited, xyzindia.com, ठीक है, उसमें उन्होंने बायोडेटा दिया और पासपोर्ट साइज फोटो दिया। तो एक गाइडलाइन है, वो गाइडलाइन क्या बोलती है आईसीएआई की, वो अलाउ करती है कि जो फर्म है वो डिटेल ऑफ फर्म दे सकता है, बायोडेटा दे सकता है और डिस्प्ले कर सकता है पासपोर्ट साइज फोटो। तो ये तीनों चीज कर सकता है, तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ये अलाउड हो जाएगा। इनको मतलब क्या हो जाएगा, इनको कोई भी प्रोफेशनल मिसकंडक्ट नहीं लगेगा। Firm of chartered accountant respond किया है टेंडर को, ठीक है। For this purpose firm also paid fifty thousand at earnest deposit as a part of terms of the tender, यानी टेंडर में ही बोला था कि तुमको डिपॉजिट करना है, तो ये अलाउड है। ये कमीशन ब्रोकरेज ये सब नहीं माना जाएगा, क्योंकि टेंडर में लिखा है कि अगर तुमको टेंडर भरना है तो अर्नेस्ट डिपॉजिट यानी सिक्योरिटी डिपॉजिट तुमको देना पड़ेगा फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का, तो वो जमा किया गया, तो इसमें कोई भी प्रोफेशनल मिसकंडक्ट नहीं होगा। Permitted to pay reasonable amount toward earnest deposit, अच्छा तो ये परमिटेड है, ठीक है, not have committed any professional misconduct. एक मिस्टर ऑनेस्ट है, उन्होंने सीए इन प्रैक्टिस है, उन्होंने दो लेटर लिखा है, एक X Y chartered accountant a firm of CA requesting them to allow him some professional work. As he did not have significant practice or client, he wrote a letter to ABC for securing professional work. ठीक है, तो उन्होंने क्या किया, एक सीए से काम मांगा, एक सीए से काम मांग सकते हो, बिल्कुल मांग सकते हो, सीए इन प्रैक्टिस से काम मांग सकते हो, बिल्कुल मांग सकते हो, तो यहाँ कोई भी प्रोफेशनल मिसकंडक्ट नहीं है, क्योंकि एक सीए इन प्रैक्टिस से काम मांगा है। Not prohibited under clause six, has not committed any professional misconduct. तो होप सो आपको पूरा अच्छे से क्लॉज सिक्स समझ में आ गया होगा, one of the most important clause है। और एक चीज आपने सीखा है यहाँ पे कि कभी भी एडवर्टीजमेंट या अपना तारीफ जैसा कुछ भी आ रहा है तो उसके साथ सिक्स और सेवन दोनों अटैच होके आ रहा है, ठीक है। सेवन क्या एक बार पढ़ लेते हैं तो आपको और थोड़ी क्लैरिटी आ जाएगी। तो सेक्शन सेवन क्या बोलता है, हम साथ साथ में सीए एक्टर था, इसको लर्न करने का तरीका, हम साथ साथ जो मूवी थी और उसमें सीए जो था वो एक्टर था, तो एक्टर एक्टर से क्या समझ में, एडवर्टीजमेंट। एडवर्टाइज नहीं करना है अपना प्रोफेशनल अटेनमेंट और सर्विस, अपना बखान नहीं करना, अपनी तारीफ नहीं करना, मैंने ये उखाड़ लिया, मैंने वो उखाड़ लिया, मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, क्या यार ऐसे नहीं कर सकते, कम ऑन। और कोई और डेजिग्नेशन नहीं यूज करना है तुमको other than CA on professional document letter head unless it is allowed. क्या क्या अलाउड है? रिकॉग्नाइज्ड डिग्री ऑफ यूनिवर्सिटी, मतलब तुमको ऐसे करना, CA Mayank Trivedi, नीचे तुम लिखा सकते हो बीकॉम सीएस सीएमए वैसे करके, member of recognized institute and और इंस्टीट्यूशन रिकॉग्नाइज्ड बाय सीजी, ठीक है, मतलब जो तुम्हारा प्रीफिक्स रहेगा वो सीए ही रहेगा, याद रखना, उसको तुम चेंज नहीं कर सकते, नीचे भले ही तुम लिख सकते हो डेजिग्नेशन में, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक मेंबर अपियर हो सकता है टेलीविजन में, बिल्कुल हो सकता है, मैंने क्या बोला, बखान नहीं होना चाहिए, मतलब अपनी तारीफ मत करना। तो no reference to the firm, firm का कोई रेफरेंस मत देना। तो तुम इंटरनेट यूट्यूब पे भी आ सकते हो, फिल्म में भी आ सकते हो, टेलीविजन में भी आ सकते हो। जितने भी यूट्यूब चैनल है किसी भी सीए के, तुमने कभी किसी को नहीं देखा होगा अपने फर्म के बारे में बताते हुए उस यूट्यूब चैनल पे, जो कि अलाउड नहीं है।
टॉक्स और लेक्चर और अटेंड कॉन्फ्रेंस में describe themselves as chartered accountant. आप लेक्चर ले सकते हो, आप टॉक शो में जा सकते हो, आप अटेंड कर सकते हो कॉन्फ्रेंस, वहां आप जाके ये भी बोल सकते हो आप सीए हो, लेकिन अपने फर्म का कोई रेफरेंस मत देना या अपना प्रोफेशनल अटेनमेंट का कोई भी रेफरेंस मत देना। Reference to his professional firm of member should not be given. Writing article, article लिख सकते हो, बुक्स लिख सकते हो, सब लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, but but may give their name, अपना नेम दे सकते हो, डिस्क्रिप्शन में चार्टर्ड अकाउंटेंट लिख सकते हो, बट किसी भी हाल में अपना प्रोफेशनल अटेनमेंट वगैरह ये सब मत लिखना। मैंने इतने कंपनी की audit की है, मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, नट, ओनली नेम एंड अपना सी एज अ डिस्क्रिप्शन। तुम डायरेक्टर हो सकते हो क्या प्रोस्पेक्टस में? हाँ हो सकते हो, प्रोस्पेक्टस में तुम अपना डायरेक्टर भी लिखवा सकते हो, लेकिन कोई रेफरेंस मत देना अपने फर्म का या एक्सपर्टीज का या अपने नॉलेज का, कितने साल से मैं chartered accountant in the industry, 25 years experience in industry, ना, नहीं करना है। फर्म, एक्सपर्टाइज और नॉलेज का रेफरेंस नहीं देना है। State on his professional document that he is income tax consultant, management consultant, CS, CMA not allowed. ठीक है, तो तुम्हारा जो भी प्रोफेशनल डॉक्यूमेंट है उसमें तुम ये नहीं लिख सकते हो कि तुम एक इनकम टैक्स कंसल्टेंट हो, अलाउड नहीं है, नहीं लिख सकते हो। एक मैनेजमेंट कंसल्टेंट है, नहीं लिख सकते हो। एक सीएस है, नहीं लिख सकते हो। एक सीएमए हो, नहीं लिख सकते हो, अलाउड नहीं है। Chartered accountant in practice is not entitled to use designation corporate lawyer. Corporate lawyer कभी भी तुम यूज नहीं कर सकते हो, कॉर्पोरेट लॉयर को कभी भी यूज नहीं कर सकते as a designation. Date of setting up of practice is not mention. ठीक है, तुम्हारा किस दिन तुमने प्रैक्टिस स्टार्ट की ये भी तुम नहीं बोल सकते, क्योंकि ये एक तरह से क्या हो गया, एडवर्टीजमेंट हो गया कि देखो इतना साल का इनका एक्सपीरियंस है, ये इस, इस तरह काउंट हो जाएगा ना, इसीलिए इस चीज को अब बाध्य किया हुआ है कि आप इसको नहीं कर सकते हो। Member of institute in practice who are otherwise eligible may also practice as CA and CMA, not use designation simultaneously with the designation of chartered accountant. मतलब अगर आप सीए के मेंबर हो, आप सीएस के मेंबर हो, आप सीएमए के मेंबर हो, आप तीनों के मेंबर हो, ठीक है, बट आप एक बार में सिर्फ एक ही डेजिग्नेशन यूज कर सकते हो, या तो सीए यूज करो, या तो सीएस यूज करो, या तो सीएमए यूज करो, तुम तीनों एक साथ यूज नहीं कर सकते हो। मैं क्या बोल रहा हूँ, CA, CS, CMA, Mayank Trivedi, नहीं ऐसे नहीं, ऐसे कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं, बट नीचे जो तुम्हारा डेजिग्नेशन होगा चार्टर्ड अकाउंटेंट या कंपनी सेक्रेटरी या कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट, वो एक होगा, वो दोनों में, तीनों में से कोई एक ही होगा, तुम तीनों नहीं यूज कर सकते। प्रीफिक्स तुम जो चाहो यूज करो, प्रीफिक्स की बात ही नहीं हो रही है यहाँ पे, बात हो रही है तुम्हारी डेजिग्नेशन की, ठीक है। It is not proper for a firm of chartered accountant to use designation chartered accountant except on professional document, visiting card, letterhead और साइन बोर्ड। देखो डेजिग्नेशन चार्टर्ड अकाउंटेंट सिर्फ तुम किसमें लिखना, प्रोफेशनल डॉक्यूमेंट में, विजिटिंग कार्ड में, लेटर हेड में, साइन बोर्ड में। प्रीफिक्स की बात नहीं कर रहा हूँ, सीए जो तुम्हारा प्रीफिक्स है वो तुम अपने नाम के आगे लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अरे यार उसी के लिए तो इतना मेहनत कर रहा है, इसीलिए तो पढ़ रहा है, इसलिए तो एग्जाम क्रैक करना है कि आगे नाम के ये लग सके, तो ये अलाउड है, इसको करने में कोई दिक्कत नहीं है अपने को। लेकिन क्या चीज में दिक्कत है, Chartered accountant as designation, Mayank CA Mayank Trivedi chartered accountant, मजा आता है ना सुन के, आप लोग को भी आएगा। इस अटेम्प्ट में एग्जाम निकाल लो जल्दी से। तो इसको सिर्फ professional document, visiting card, letter head और साइन बोर्ड में ही लिखो तो ज्यादा बेटर है, और कहीं मत लिखो। देखो promote the brand of CA profession, तो हम लोग को देखो पहले क्या था, नाइसे के पास कोई लोगो नहीं था, बाद में ये लोगो को डेवलप किया गया। तो ये लोगो को कोई भी सीए, कोई भी सीए इन प्रैक्टिस अपना लोगो नहीं बना के इस लोगो को भी यूज कर सकता है, फ्रीली अलाउड है। ICAI came up with a unique logo which would be used by all member whether in practice or not. सारे मेंबर्स को अलाउड है ये वाला लोगो यूज करना, कोई दिक्कत नहीं है। चलो कुछ इलस्ट्रेशन देख लेते हैं। पहले समझो हम लोग कौन सा क्लॉज देख रहे थे, क्लॉज 7, जिसमें बोलता है एडवर्टाइज नहीं करना है, ठीक है, अपना प्रोफेशनल अटेनमेंट एक्सपर्टीज वगैरह नहीं करना है, और प्लस कोई और डेजिग्नेशन तुमको यूज नहीं करना अदर देन सीए, बट तुम चाहो तो यूज करते हो C S, C M A ये सब यूज कर सकते हो, बट इसके लिए तुमको तीनों में से कोई एक यूज करना है। डेजिग्नेशन बोल रहा हूँ, प्रीफिक्स नहीं। सी एस और प्रीफिक्स तो कोई भी लगा सकता है। अच्छा ये और सी ए अगर तुम डेजिग्नेशन यूज कर रहे हो तो कोशिश करो कि sign board, letter head, professional document यही सब में यूज करो और कहीं मत लगाओ। ओके। A practicing chartered accountant uses visiting card in which he designated himself beside as chartered accountant tax consultant. कर सकता है? नहीं कर सकता। कहाँ फंस गए? क्लॉज 7 में फंस गए। Be a chartered accountant in practice is a partner in 3 firms. तीन फर्म्स में अपने पार्टनर है। While printing his personal letterhead, B gives the name of all the firm in which he is partner. तो तुम जिस जिस फर्म में पार्टनर हो तुम अपने पर्सनल लेटर हेड में उसको लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। No prohibition for printing name of all the three firms on the personal letterhead in which the members hold holding certificate of practice a partner. B is not guilty of professional misconduct. ध्यान दो, यहाँ कहीं भी ऐसे नहीं बोल रहा है कि कोई मतलब, अ, फॉर एग्जांपल समझ लो कि कोई मैरिज कार्ड या गिफ्ट कार्ड या वहां पे नहीं हम लोग कर रहे हैं, ठीक है, अपना पर्सनल लेटर हेड में अपने लिख रहे हैं, तो ये अलाउड है। बारीक डिफरेंस है, समझना चीज को। Offer document of listed company in which Mr. D, a practicing chartered accountant, is a director, mentions the name of Mr. D as director along with, देखो यहां तक ठीक था, यहां तक कोई दिक्कत नहीं था। प्रॉब्लम कहाँ आया? Along with his various professional attainment and spheres of specialization. यहां गलती हो गई, क्लॉज 7 में पकड़े जाओगे। क्यों? क्योंकि वहां अलाउड नहीं है अपना प्रोफेशनल अटेनमेंट का एडवर्टीजमेंट करना। एंड 6 में भी पकड़े जाओगे क्योंकि ऐसा लगेगा कि जैसे काम मांगो। तो मैंने क्या बोला, जब भी 7 आएगा 6 भी साथ में आएगा ही आएगा, कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में। Issue prospectus that gives description about chartered accountant expertise and specialization shall constitute misconduct under clause 6 and 7 of part 1 of first schedule. तो इसको क्या करना है, council has further stated that in such cases the member should take necessary step to ensure that prospectus do not advertise his professional attainment directly or indirectly amount to solicitation और solicitation, इसे solicitation होता है, ठीक है।
Where a chartered accountant allegedly propagating his service subsequent to demonetization, obviously not allowed, clause 7 में पकड़े जाओगे और 6 में भी पकड़े जाओगे, और इसके साथ clause 2 part 4 of first schedule में भी जाओगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये डिसरिप्यूट लाता है। तुम डिमोनेटाइजेशन के टाइम में अपना वो कर रहे हो, एक तरह से ये डिसरिप्यूट लेके आएगा आईसीआई को, इसीलिए ये तुम्हारा क्लॉज 2 में भी चला जाएगा, पार्ट 4 में अभी पढ़ेंगे तब समझ जाओगे क्या लिखा हुआ है। तो देखो 6 होता है सॉलिसिटेशन, 7 होता है एडवर्टीजमेंट। तुम ध्यान दो कि जब भी एडवर्टाइज करोगे तो एक तरह से ऐसा लगेगा कि तुम काम मांग रहे हो, तो 7 के साथ 6 भी आएगा। क्यों 6 आएगा? क्योंकि काम मांग रहे हो ऐसा प्रतीत हो रहा है इससे। जैसे इस वाले सिनेरियो में देखो प्रोपागेंड कर रहे हैं हम लोग अपना सर्विस, अच्छा प्रोपागेंडिंग इज सर्विस, अब क्यों कर रहे हैं? काम चाहिए इसीलिए तो कर रहे हैं ना, और क्या रीजन हो सकता है प्रोपागेट करने का। तो 7 में भी चले जाओगे एडवर्टीजमेंट की वजह से, 6 में भी चले जाओगे चूंकि तुम काम मांग रहे हो, तो 6 और 7 हैंड इन हैंड चलते हैं जनरली। अगर तुम ध्यान दोगे तो मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चन में तुमको 6 और 7 हैंड इन हैंड दिखेंगे, बट बारीक डिफरेंस ये क्या है, अगर काम मांग रहा है ऐसा लग रहा है तो ही 6 आएगा, ठीक है। But majority of the case 98% of the case में 6 और 7 साथ में ही आएगा। तो अभी तक हमने क्या पढ़ लिया, सबसे पहले फर्म का नाम अलाउ नहीं करना है, फिर देना नहीं है, फिर लेना नहीं है, फिर जुड़ना नहीं है, फिर सिक्योर नहीं करना है, फिर सॉलिसिट नहीं करना है और फिर एडवर्टाइज नहीं करना है। फिर अपने आ रहे 8 नंबर क्लॉज में जो कि बात करता है एक्सेप्ट नहीं करना है तुमको position of an auditor previously held by another CA. कोई ऑडिटर का पोजीशन एक्सेप्ट मत करना जो पहले कोई और सीए कर रहा था, without first communicating to him in writing. सबसे पहले उसके साथ कम्युनिकेट कर लेना, और ये कम्युनिकेट भी तुमको राइटिंग में करना है, आरपैड में या हैंड रिटन एक्नॉलेजमेंट होना चाहिए। आरपैड क्या होता है? रजिस्टर्ड एक्नॉलेजमेंट ड्यू या हैंड रिटन एक्नॉलेजमेंट, दोनों में से कोई एक चीज आपके पास होनी ही चाहिए as a proof, as a evidence, ठीक है। सिर्फ वर्बली अगर बोल दिया तो वो नहीं मान्यता होगी उसकी, ओके। तो क्लॉज 8 बोलता है कि आपको एक्सेप्ट नहीं करना है कोई भी पोजीशन एज एन ऑडिटर जो कि previously held by another auditor था, अनलेस तुम उसके साथ कम्युनिकेट कर लो, वो भी आरपैड में या राइटिंग में, राइटिंग रिटर्न एक्नॉलेजमेंट में, ठीक है। और ये राइटिंग में होना चाहिए, वर्बली नहीं होगा। और या तो आप किसी और पोस्ट से भेजो तो वो भी मान्यता नहीं होगा, सिर्फ आरपैड और रिटर्न एक्नॉलेजमेंट का ही मान्यता है। ये अप्लाई करता है all types of audit, stat audit, tax audit, किसी भी टाइप के audit आप कर रहे हो, ये हर एक audit पे अप्लाई होता है clause 8। Incoming auditor should not accept the appointment if there is, अगर नॉन कंप्लायंस हुआ है 139 या 140 का तो तुम एक्सेप्ट मत करना। Non payment of undisputed fees हुआ है, if accepted then professional misconduct, यानी ऐसा हुआ है कि जो पहले सीए था उसको फीस ही नहीं दी, अब तुम चले गए काम लेना, तुम मत काम लेना यार, सीए हो एक कम्युनिटी, उस कम्युनिटी को तुमको होल्ड पे रखना है, एक साथ रहना है, एकता में ही ताकत है।
तो मैंने क्या बोला कि अगर आपको एक्सेप्ट नहीं करना अपॉइंटमेंट, अगर नॉन कंप्लायंस हुआ है 139 या 140 का, या अनडिस्प्यूटेड फीस है, अनडिस्प्यूटेड फीस है वो ड्यू है, यानी तुम्हारे हक का पैसा मारा हुआ है, पुराने वाले ऑडिटर का हक का पैसा मारा है, तो उसकी सिनेरियो में तुम जाके उसमें मत ले लेना। और एक चीज़ का ध्यान रखना, सिक यूनिट को ये अनडिस्प्यूटेड वाला एप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि सिक यूनिट वैसे ही बीमार है, वो क्या ही मदद करेगी। तो सिक यूनिट को ये अनडिस्प्यूटेड वाला एप्लीकेबल है, यानी सिक यूनिट में अगर अनडिस्प्यूटेड फीस है प्रीवियस ऑडिटर का तो एक्सेप्ट कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। मिस्टर एक्स एक chartered accountant accepted his appointment as tax auditor and commenced the tax audit within 2 days, क्योंकि क्लाइंट क्या था, हरी में था। After commencing audit, Mister X realized his mistake of accepting the audit without sending any communication. In order to rectify his mistake before signing the tax audit re-, report, यानी साइन करने से पहले हमने क्या किया, रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू हमने भेज दिया प्रीवियस ऑडिटर को उसका, अ, एक्सेप्टेंस लेने के लिए। तो यहाँ क्या होगा, नहीं, क्यों, मैंने क्या बोला, विदाउट फर्स्ट कम्युनिकेटिंग टू हिम, यानी सबसे पहले उसको कम्युनिकेट करो फिर ही एक्सेप्ट करना। साइन बोला है क्या, साइन वर्ड यूज किया है क्या कि ऑडिटर रिपोर्ट साइन होने से पहले करना, ऐसा तो मैंने कहीं नहीं बोला। मैंने क्या बोला, एक्सेप्ट नहीं करना बिना कम्युनिकेट किए, वो भी आरपैड में या हैंड रिटन एक्नॉलेजमेंट में। तो यहाँ क्या हो जाएँगे, प्रोफेशनल मिसकंडक्ट के लिए गिल्टी प्रूव हो जाएँगे। कहाँ पे, क्लॉज 8 में। कहाँ पे, क्लॉज 8 में। W a chartered accountant had send a letter under certificate of posting. अच्छा, इन्होंने लेटर किसमें भेजा, under certificate of posting. Allowed है नहीं, सिर्फ आरपैड या रिटन एक्नॉलेजमेंट ही अलाउड है। A mere posting of letter under certificate of posting is not sufficient to establish communication. Evidence होना चाहिए to show the communication. तो यहाँ पे क्लॉज 8 में गिल्टी हो जाएगा मिस्टर डब्ल्यू। सिंपल है, बहुत सिंपल है यार, Professional Ethics शुरू होते ही खत्म हो जाता है। क्लॉज 8 क्या बोलता है, बिना कम्युनिकेट किए मत करना। तो क्लॉज 9 क्या बोलता है, accept audit ascertaining compliance with 139, 140 read with 141, यानी 139 और 140 का अगर ब्रीच होता है तो तुम एक्सेप्ट मत करना, तुमको तुम्हारी जिम्मेदारी है ये चेक करना, तुम्हारी जिम्मेदारी सीए इन प्रैक्टिस की जिम्मेदारी है कि वो चेक करे एक्सेप्ट करने से पहले कि 139 और 140 का कंप्लायंस हो रहा है, कि 139 और 140 का कंप्लायंस हो रहा है। CA Raja was appointed as an auditor. Since he declined his accept, uh, declined to accept the appointment, the board of directors CA Rani को ऑडिटर अपॉइंट कर दिया, which is also ex-, accepted by CA Rani. ठीक है, तो हुआ क्या इसमें, देखो सिंपल सी बात है, पहले एक ऑडिटर था, ठीक है, फिर उस ऑडिटर को वापस पूछा गया कि तुमको अपॉइंट करे क्या, तो वो बोला, वो रिजेक्ट कर दिया कि नहीं मैं नहीं करूंगा, ठीक है, मुझे नहीं होना है। अब क्या होगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या किए, वो सीए रानी को अपॉइंट कर दिए। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, क्या ये कैजुअल वैकेंसी है? नहीं, कैजुअल वैकेंसी तो नहीं है ये। तो एक और सेक्शन था, अगर आपको अच्छे से याद हो, 139(10, जो कि क्या बोलता था, no auditor is appointed और reappointed, the existing auditor shall continue to be the auditor of the company. तो क्या सीए रानी को अपॉइंट कर सकते थे या नहीं कर सकते थे? अलाउड नहीं है। तो सीए रानी गिल्टी होगी चूंकि उसको चेक करना चाहिए था कि 139 और 140 का कंप्लायंस हो रहा है कि नहीं, ये सीए रानी की जिम्मेदारी थी। CA Raja was appointed as the auditor of Castle Limited for the year 1920. Since he declined to accept the appointment, the board of directors appointed CA Rani as the auditor in place of CA Raja, which was also accepted by CA Rani. Board can appoint the auditor in case of casual vacancy only. Non-acceptance of appointment by CA Raja does not constitute casual vacancy. It will be deemed that no auditor was appointed in the AGM. 139.10 क्या बोलता है? No auditor is appointed appointed, the existing auditor shall continue to be the auditor of the company. इस सेक्शन को आप ऐसे हवा में उड़ा देते थे, देखो यहाँ पे क्वेश्चन आ गया उससे related. The appointment of auditor by board is defective in law. CA Rani is guilty of professional misconduct since she accepted the appointment without verification of statutory requirement. ठीक है, तो अपने कर लिए क्लॉज 9, अब अपने जा रहे क्लॉज 10 में। क्लॉज 10 क्या बोलता है? चार्जेस और ऑफर टू चार्ज और एक्सेप्ट और ऑफर टू एक्सेप्ट, यानी आप चार्ज नहीं कर सकते हो, एक्सेप्ट नहीं कर सकते हो फीस बेस्ड ऑन परसेंटेज या कंटिंजेंट फाइंडिंग और रिजल्ट। ठीक है, जो भी आपका फीस है वो आप परसेंटेज बेसिस पे चार्ज नहीं कर सकते हो कि मैं तुम्हारी audit करूंगा, मैं तुम्हारा audit करूंगा और तुम जहां जहां भेजोगे उसके हिसाब से उतना परसेंटेज पे मैं फीस चार्ज करूंगा। ना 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 ना, अलाउड नहीं है, ऐसा अच्छा नहीं लगता। सीओ एक प्रॉपर फीस कोट करो, एक कंटिंजेंट फीस कोट करो कि हाँ इतना तुम्हारा रुपया लगेगा इस audit का। प्रॉपरली तुम पहले से ही प्रोजेक्ट कर लो ना तुमको कितना खर्चा लगेगा, उस हिसाब से अपना फीस स्लैब बना लो और उस हिसाब से जो भी तुम्हारा क्लाइंट आएगा उसको एक पर्टिकुलर सिर्फ एक कोट करो, स्लैब भी कोट नहीं करना तुमको, सिर्फ फिक्स्ड फीस कोट करना है। या तुमको कोई भी ऐसा चीज नहीं करना जो contingent about finding of result हो, मतलब अगर लोन मिला तो इतना रुपया मैं लूंगा तुमसे, इतना परसेंटेज लूंगा या इतना रुपया लूंगा, नहीं, अगर मगर नहीं, फिक्स्ड मतलब फिक्स्ड। कम ऑन सीए थोड़ा एक वो होना चाहिए, भरोसा होना चाहिए ना सीए के ऊपर, इसीलिए इसको लाया गया क्लॉज 10 में। तो क्लॉज 10 में क्या बोलता है, तुमको चार्ज नहीं करना या एक्सेप्ट नहीं करना fees based on percentage of profit या कंटिंजेंट अपॉन फाइंडिंग और रिजल्ट, एक्सेप्ट कहीं कहीं अलाउड है। ठीक है, लॉ में लिखा हुआ है ये कि लॉ में लिखा है कि सीए ये ले सकता है। लिक्विडेशन के केस में परसेंटेज ऑफ एसेट रियलाइज के बेसिस पे अपने लेते हैं। याद करो लिक्विडेशन का तो अपने क्वेश्चन भी किए थे इंटर में, उसमें तो अपने परसेंटेज पे ही लेते थे, परसेंटेज पे ही लेते थे जितना एसेट बिका उसके बेसिस पे।
कोऑपरेटिव सोसाइटी के केस में percentage of net profit, income, paid up capital, net worth इसमें ले सकते हो कोऑपरेटिव सोसाइटी में। मैनेजमेंट कंसल्टेंसी अगर आप सर्विस दे रहे हो तो उसके लिए आप परसेंटेज में ले सकते हो। फंड रेजिंग की सर्विस ले रहे हो तो आप परसेंटेज में ले सकते हो, बट, बट याद रखना, अब मैंने अभी बैंक लोन का एग्जांपल लिया था ना, क्यों लिया था, यहाँ पे इसलिए लिया था क्योंकि except bank loan, bank loan के केस में आप परसेंटेज पे नहीं ले सकते हो, बाकी परसेंटेज ऑफ फंड रेज के बेस पे आप ले सकते हो, पर बैंक का लोन दिला रहे हो इसलिए परसेंटेज चार्ज करो, ये नहीं अलाउड है, ये नहीं ले पाओगे। डेट रिकवरी के लिए परसेंटेज ऑफ डेट रिकवर के लिए कर सकते हो, कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन के लिए परसेंटेज ऑफ बेनिफिट डिराइव के लिए कर सकते हो, वैल्यू के लिए percentage of value of property valued, valuation अगर आप कर रहे हो तो जितना वैल्यू किया उसका परसेंटेज आप ले सकते हो। ये सब लॉ में लिखा हुआ है, इसलिए ये सब कुछ अलाउड है। आपको ये लिस्ट लर्न कर लो, इसी में से कोई एक क्वेश्चन आएगा तो आएगा। लिक्विडेटर को percentage of asset realise allowed है, कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए percentage of net profit, income, paid up capital, net worth allowed है। मैनेजमेंट कंसल्टेंसी के लिए परसेंटेज बेसिस में भी बेस्ड ऑन कंटिंजेंट में अलाउड है। फंड रेजिंग के लिए percentage of fund raised allowed है, except bank loan, bank loan के लिए अलाउड नहीं है। Debt recovery percentage of debt recover के लिए अलाउड है। कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन के लिए percentage of benefit derived allowed है। वैल्यू के लिए percentage of value of property valued allowed है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। ओके, इलस्ट्रेशन क्या बोलता है, A chartered accountant has arranged accounting bill raised by 16 party amounting to rupees 14.09 crores and made entries which were not genuine. Made entries which were not genuine. He had charged commission. Commission charge कर दिया परसेंटेज, तो परसेंटेज बेसिस पे कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। कहाँ फंसेंगे? 10 में फंसेंगे। 10 में तो फंसेंगे और इसके साथ क्लॉज 2 में भी फंसेंगे, पार्ट 4 में, जो कि क्या बोलता है, डिसरिप्यूट लेके आए हो, डिसरिप्यूट लेके आए हो आईसीआई के लिए, तो क्लॉज 2 में भी तुम चले जाओगे, याद रखना। और क्लॉज 10 में तो फंसोगे क्योंकि परसेंटेज चार्ज किए हो, और क्लॉज 2 में क्यों जाओगे? क्योंकि जेन्युइन काम नहीं किए हो, इसीलिए फर्जी काम किए हो, ठीक है। क्लॉज 1 फर्म नेम नहीं यूज करना है। क्लॉज 2 क्या बोलता है, लेना नहीं है। क्लॉज 3 लेना नहीं है। क्लॉज 4 जुड़ना नहीं है। क्लॉज 5 सिक्योर नहीं करना है। क्लॉज 6 सॉलिसिट नहीं करना है। क्लॉज 7 एडवर्टाइज नहीं करना है। क्लॉज 8 क्या बोलता है तुम्हारा, प्रीवियस को बिना कम्युनिकेट किए करना मत। क्लॉज 9 क्या बोलता है, 139 वाला। क्लॉज 10 क्या बोलता है, percentage of fees charge. Clause 11 क्या बोलता है, इंगेज इन बिजनेस और profession other than CA unless permitted by institute. समझे, अगर तुम एक सीए में प्रैक्टिस हो तो तुम कोई और बिजनेस नहीं कर सकते हो, तुम कोई और प्रोफेशन नहीं कर सकते हो, पर कर सकते हो अगर परमिशन इंस्टीट्यूट से ले लो, पर कर सकते हो अगर परमिशन इंस्टीट्यूट से ले लो।
Director but if partner is interested then no director. तुम डायरेक्टर बन सकते हो क्या कंपनी में? बिल्कुल बन सकते हो, पर अगर तुम्हारा पार्टनर इंटरेस्टेड है, मतलब, अ, पार्टनर का कुछ इंटरेस्ट है उस कंपनी में, तो इन that case तुम डायरेक्टर नहीं बन सकते हो। होल टाइम या मैनेजिंग डायरेक्टर बन सकते हो क्या? बन सकते हो। ऑडिटर इन होल्डिंग, तो डायरेक्टर बन सकते हैं क्या सब्सिडरी में? अलाउड है। अगर तुम होल्डिंग में डायरेक्टर हो तो सब्सिडरी में तुम, अ, सॉरी, होल्डिंग में अगर तुम ऑडिटर हो तो सब्सिडरी में तुम डायरेक्टर बन सकते हो, अलाउड है। Mister A, a practicing chartered accountant, took over as executive chairman of software company on 1/4 और 10/4 को वो अप्लाई किया परमिशन के लिए, तो 1/4 और 10/4, तो इसके बीच में जो था इस समय तो वो बिना परमिशन के था ना, तो यहाँ पे वो क्लॉज 11 में गिल्टी हो जाएगा, क्लॉज 11 में गिल्टी हो जाएगा। He was engaged in other occupation between period of 1/4 and 10/4 without permission of council. यहाँ एक दो दिन वो सब बात नहीं, आपको प्रायर अप्रूवल लेना पड़ेगा ना। CA Prabhu is leading income tax practitioner and consultant for derivative product. He reside in Mumbai. ABC Commodity Stock Exchange and does trading in commodity derivative. Commodity derivative में भी वो ट्रेडिंग करने लगा, तो इसके लिए तुमको परमिशन लेना पड़ेगा आईसीआई का, क्योंकि 50% of his time to settle the commodity transaction. तो council has granted general permission to member to engage in certain specific occupation. In respect of all other occupation, specific permission to institute is necessary. CA Prabhu engaged in occupation of trading in commodity derivative which is not covered under general permission, तो क्लॉज 11 में उनको गिल्टी हो जाएगा अगर वो प्रायर अप्रूवल नहीं लिए तो। Chartered accountant holding certificate of practice and having 4 article clerk registered under him accept appointment as full-time lecturer in college. क्या full-time lecturer in college बन सकता है क्या तुम्हारा प्रिंसिपल, तुम जिसके अंडर तुम काम करते हो? तो member can accept full-time lecturership in college only after obtaining specific and prior approval of the council. Council का प्रायर अप्रूवल लेना पड़ेगा तभी तुम बन सकते हो, वरना तुम नहीं बन सकते हो। The chartered accountant is liable for professional misconduct since he failed to obtain specific and prior approval of council. ये देखो आपका प्रिंसिपल क्या हो गया, गिल्टी ऑफ प्रोफेशनल मिसकंडक्ट हो गया, बताओ। चलो अब आते हैं क्लॉज 12, लास्ट क्लॉज SCHEDULE 1 का, नहीं SCHEDULE 1 FIRST SCHEDULE का पार्ट 1 का 12 क्लॉज होते हैं, तो 12 क्लॉज ये लास्ट क्लॉज है पार्ट 1 का। आपको अलाउ नहीं करना है किसी भी पर्सन को जो कि मेंबर ऑफ इंस्टीट्यूट नहीं है या and member not being his partner, यानी सीए प्लस आपका पार्टनर नहीं है, to sign on behalf of him और firm PL balance sheet report financial statement. यानी सिंपल सी बात बताए, क्लॉज 12 में क्या बोलता है, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बैलेंस शीट वगैरह है वो कौन साइन कर सकता है, सिर्फ तुम साइन कर सकते हो या तुम्हारा पार्टनर जो सीए है वही साइन कर सकता है। सिर्फ तुम साइन कर सकते हो या तुम्हारा पार्टनर जो सीए इन प्रैक्टिस है बस वही साइन कर सकता है। सीए इन प्रैक्टिस याद रखना।
CA Smart, a practicing chartered accountant, was on a Europe trip. भैया यूरोप चले गए आप घूमने। On 8920, a message was received from one of his client requesting, requesting for stock verification. Stock verification का सर्टिफिकेट चाहिए, ठीक है, to be produce to the bank, उसको बैंक में देना। ड्यू टू अर्जेंसी सीए क्या किया, उसका एक असिस्टेंट था who is also chartered accountant to sign and issue stock certificate after due verification on his behalf. तो ये अलाउड है नहीं, क्यों? कौन होना चाहिए? सीए इन प्रैक्टिस होना चाहिए, एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए। सीए इन प्रैक्टिस प्लस तुम्हारा partner. CA Smart is guilty of professional misconduct under clause 12 of part 1 of first schedule to Chartered Accountant Act 1949. Okay, तो ये है मेमोरी टेक्निक है, मुझे नहीं लगता आपको इसका नीड लगेगा, आपको ऐसे ही लर्न हो गया होगा। चलो एक बार फटाफट क्विक रिवीजन मार लेते हैं, क्या था। चलो क्विक रिवीजन मार लेते हैं। देखो फर्स्ट क्या था, प्रैक्टिस इन his name. Second क्या था, देना नहीं है। थर्ड क्या था, लेना नहीं है। फोर्थ क्या था, जुड़ना नहीं है। फिफ्थ क्या था तुम्हारा, सिक्योर नहीं करना है। सिक्स्थ क्या था तुम्हारा, सिक्स था तुम्हारा काम नहीं मांगना है, नहीं सॉलिसिट नहीं करना है। सेवेंथ क्या था, एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड और डेजिग्नेशन से रिलेटेड था। उसके बाद तुम्हारा एट क्या था, तुम्हारा एट था बिना प्रीवियस को, अ, कम्युनिकेट किए एक्सेप्ट मत करना। नाइन क्या था, 139 था। टेन क्या था, परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट था। इलेवन क्या था तुम्हारा, कोई और बिजनेस में नहीं जाना अदर देन सीए। और तुम्हारा ट्वेल्व एंड वाला क्या था कि तुमको साइन नहीं करना है, मतलब तुमको अलाउ नहीं करना है साइन करने देना किसी भी और बंदे को जो तुम मेंबर इन प्रैक्टिस नहीं है प्लस तुम्हारा पार्टनर नहीं है, यानी तुम्हारा एम्प्लॉय वगैरह लोग साइन नहीं कर सकते, भले ही वो सीए हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, अलाउड नहीं है, तुम गिल्टी हो जाओगे। तो ये था पार्ट वन। अब हम लोग चल रहे हैं part two of the first schedule, सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा नहीं, सबसे बड़ा पार्ट थ्री है। पार्ट थ्री तो बहुत बड़ा है भाई, चलो पहले पार्ट टू कर लेते हैं। पार्ट टू में इन टोटल कितने क्लॉज है, दो क्लॉज है सिर्फ। ये किसके लिए? A member of institute in service shall be deemed to be guilty of professional misconduct. अगर कोई सर्विस में है तो उसके लिए, मतलब कोई सैलरीड है, सैलरीड सी है, a member of institute in service shall be deemed to be guilty of professional misconduct if। अच्छा आप लोग क्या करोगे, आप लोग प्रैक्टिस करोगे कि सैलरी में जाओगे? थोड़ा कमेंट करके बताओ, मैं भी देखूँ आप लोग के दिमाग में क्या चल रहा है, क्या आप लोग पार्ट वन वाले हो कि पार्ट टू वाले हो, थोड़ा मेरे को बताओ, पार्ट वन वाले हो कि पार्ट टू वाले हो, बताओ बताओ बताओ। चलो दो क्लॉज है, अगर आप सर्विस में हो तो आप गिल्टी हो जाओगे प्रोफेशनल मिसकंडक्ट के लिए। अगर आप शेयर करते हो या एग्री टू शेयर करते हो a share of emolument of the employment, यानी आपको जो भी सैलरी मिल रही है वो आप शेयर नहीं कर सकते हो, नहीं शेयर कर सकते फैमिली के साथ, फैमिली मम्मी पापा लोग के साथ शेयर कर सकते हो, ऐसे शेयर नहीं कर सकते हो। इसका वर्डिक्ट ये होता है, clear verdict of this clause is that job must be procured and retain with own professional capability and not by financial deal impairing professional dignity. मतलब, मतलब सिंपल सी बात है कि आप एक जगह जॉब कर रहे हो, ठीक है, अब आपको मिल गया वर्क फ्रॉम होम, अब वर्क फ्रॉम होम में आप काम कर रहे हो, फिर आपके दिमाग में कुछ क्लिक किया कि यार ये काम तो बहुत ईजी है, मैं किसी और को सिखा देता हूँ, मुझको तो पचास हजार मिल रहा है, मैं दूसरे को दस हजार में ये काम करवा लूंगा, मेरा तो हो गया, सिंपल है। नहीं भैया सिंपल नहीं है, तुम फंस जाओगे। कहाँ फंसोगे? यहाँ फंसोगे, क्योंकि तुमको नहीं कर सकते हो।
Share और agree to share a share of emolument of employment, यानी जो काम तुमको मिला उसके लिए सिर्फ और सिर्फ तुम ही जिम्मेदार हो, इस बात को ध्यान रखना, तुम शेयर नहीं कर सकते हो अपना सैलरी किसी और के साथ। तो ये था पार्ट टू का क्लॉज वन। क्या शेयर नहीं कर सकते हो? सैलरी शेयर नहीं कर सकते हो। याद करो ऐसा ही कुछ अपने पार्ट वन में भी पढ़े थे जो सीए इन प्रैक्टिस के लिए था, वो क्या नहीं शेयर कर सकता, अपना प्रोफेशनल फीस शेयर नहीं कर सकता है। उसी तरह, उसी तरह क्लॉज वन में तुम अपना सैलरी शेयर नहीं कर सकते हो, ये लिखा है इसमें। दोनों को मिला के पढ़ोगे तो ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। क्लॉज टू, क्लॉज टू क्या बोलता है? एक्सेप्ट और agree to accept a part of fees from lawyer, CA, broker, agent engage by such company as commission और ग्रेटिफिकेशन। म्हणजे, म्हणजे तुम एक कंपनी में काम करते हो, you are a salaried employed, तुमने क्या किया, तुमने एक लॉयर को कंसल्ट किया, उस लॉयर को तुमने बोला एक काम कर भाई, मैं तेरे को अपने कंपनी में का काम दिलवा देता हूँ, बदले में तू मेरे को कुछ रुपया दे दे या फीस दे दे, कमीशन दे दे, ब्रोकरेज दे दे, ग्रेटिट्यूड दे दे, घूमने जाने का, अ, टिकट दे दे या कुछ भी दे दे एज अ ग्रेटिफिकेशन, अलाउड नहीं है। याद करो ये कुछ कुछ तुमको, अ, अ, प्रैक्टिस वाले में लग रहा होगा कि लेना नहीं है, याद करो वो वाला क्लॉज जो था लेना नहीं है, तो ये उसी की तरह। Accept or agree to accept a part of fees from lawyer, CA, broker, agent engaged by such company as commission. देखो सीए से भी नहीं ले सकते हो, एक सीए है, ठीक है, तुम क्या है एक कंपनी में तुम काम करते हो, उस कंपनी में और तुम्हारी जान पहचान में तुम्हारा एक दोस्त है जो कि सीए में प्रैक्टिस है, तुम उसके पास गए, तुम उसको क्या बोले, तुम बोले कि भैया एक काम कर तू, मैं तेरे को अपने कंपनी का काम दिला देता हूँ, मैं तेरे को अपने कंपनी का audit दिला देता हूँ, बदले में तुम मेरे को कुछ पैसा दे दियो या परसेंटेज दे दियो, कुछ भी दे दियो, ठीक है। तो इस सिनेरियो में क्या हो जाएगा, इस सिनेरियो में जो सीए सर्विस में है वो चला जाएगा क्लॉज टू में, जो सीए प्रैक्टिस में है वो कहाँ जाएगा, लेना नहीं है वाले क्लॉज में, ठीक है, जो कि अपना क्लॉज टू पार्ट वन का, जो कि अपना क्लॉज टू पार्ट वन का, आ जाओ यहाँ दिखा देता हूँ तुमको। क्लॉज टू देना नहीं है, शेयर कमीशन ब्रोकरेज तुमको नहीं देना है, ठीक है, याद रखें यहाँ पे वो फंस जाएगा। देखा दोनों को मिला के पढ़ने में कितना मजा आया। तो पार्ट टू फर्स्ट शेड्यूल किसके लिए, सैलरीड एम्प्लॉय के लिए, यानी member, uh, member of institute in service shall be deemed to be guilty of professional misconduct if clause one clause two. Clause one क्या बोलता है, शेयर कर दिया अगर तुमने अपना सैलरी तो फैमिली के साथ शेयर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यानी, अ, तुम्हारी सैलरी आई, तुम रहते हो बैंगलोर में, ठीक है, तुम्हारी फैमिली रहती है मुंबई में, तो इन that scenario तुमको बैंगलोर में जो सैलरी मिला तुम उसमें से कुछ पोर्शन अपने फैमिली के साथ शेयर कर सकते हो, यानी मम्मी के अकाउंट में पापा के अकाउंट में ट्रांसफर करवा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। इंटेंशन मैटर करता है, इंटेंशन क्या है ट्रांसफर करने का वो मैटर करता है।
क्लॉज टू बोलता है कि एक्सेप्ट नहीं करना या एग्री टू एक्सेप्ट नहीं करना तुमको part of fees from lawyer, CA, broker या एजेंट और commissioner engage by such company as commission और ग्रेटिफिकेशन। कमीशन और ग्रेटिफिकेशन नहीं लेना, कमीशन एजेंट थोड़ी यार तुम। A member in foregoing circumstances would be guilty of misconduct regardless of the fact that he was whole time or part time employment or that he was holding certificate of practice along with employment. इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, रिगार्डलेस ऑफ दिस फैक्ट, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम पार्ट टाइम फुल टाइम या सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस का कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो आज part three of the first schedule, second last, बहुत ईजी है, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। Member of institute whether in practice और नॉट, ठीक है, member of institute whether in practice और नॉट, दोनों का एप्लीकेबल, सैलरीड प्लस उसके लिए, shall be guilty of professional misconduct. अगर आप मेंबर नहीं हो इंस्टीट्यूट के but act as a fellow member, आप इंस्टीट्यूट के मेंबर नहीं हो बट अगर आप एक्ट करते हो एज अ फेलो मेंबर तो आप गिल्टी हो जाओगे प्रोफेशनल मिसकंडक्ट के लिए। क्लॉज टू क्या बोलता है, देखो ये क्लॉज टू बहुत इंपॉर्टेंट है। डज नॉट सप्लाई इंफॉर्मेशन और comply with requirement issued by ICAI. ICAI ने तुमसे कोई इंफॉर्मेशन मांगी, तुमने नहीं दी, तो तुम क्लॉज टू पार्ट थ्री और फर्स्ट शेड्यूल में गिल्टी हो जाओगे। आईसीआई ने तुमसे कोई इंफॉर्मेशन मांगी, मांगी, तुमने गलत दी, तो तुम second schedule part two clause three में फंस जाओगे। ये अपने जब अपने क्लॉज, अ, सेकंड शेड्यूल करेंगे तब थोड़ा अच्छे से समझ में आएगा। अभी जो बोल रहा हूँ बस इतना सुन लो, बाद में अगर ये रिवीजन ऐसा देख रहे हो तो समझ रहे होगे क्या बोल रहा हूँ। आईसीआई ने इन्फॉर्मेशन मांगी, तुमने नहीं दी, क्लॉज टू पार्ट थ्री और फर्स्ट शेड्यूल, ठीक है। आईसीआई ने इन्फॉर्मेशन मांगी, तुमने गलत दी, तो clause three part two second schedule में गिल्टी, मतलब दोनों सिनेरियो में गिल्टी हो जाओ। Mister G, Mister G while applying for certificate of practice did not fill in the columns which solicits information about his engagement in other occupation. इसने ये फिल नहीं किया about his engagement, तो यहाँ क्या हो गया, इंफॉर्मेशन मांगी, दी नहीं, नहीं दी तो किस में चले जाओगे, तुम चले जाओगे क्लॉज टू में part three of schedule one. Mister X, a chartered accountant employed as paid assistant with a chartered accountant firm, leave कर देता service of the firm despite many reminder from ICAI, fails to reply regarding the date of leaving. ठीक है, आईसीआई ने इंफॉर्मेशन मांगी, तुमने नहीं दी, तो क्लॉज टू पार्ट थ्री और फर्स्ट शेड्यूल में गिल्टी हो जाओगे। क्लॉज थ्री, क्लॉज थ्री क्या बोलता है, इनवाइट करते हो professional work from another CA और रिस्पॉन्ड करते हो टेंडर को और प्रोवाइड करते हो false information knowing it to be false. अगर गलत इंफॉर्मेशन सी आईसीआई को दे रहे हो, ठीक है, गलत इंफॉर्मेशन आईसीआई को दे रहे हो तो second schedule part two clause three में जाओगे। अगर गलत इंफॉर्मेशन तुम टेंडर या किसी और सीए को दे रहे हो, टेंडर या किसी और सीए को दे रहे हो ताकि तुमको वो काम मिल सके, तो उस केस में तुमको क्लॉज थ्री में चले जाओगे, part three of first schedule में गिल्टी हो जाओगे। बहुत समझ रहे हो इसका मतलब? इसका मतलब ये होता है तुम एक सीए इन प्रैक्टिस के पास गए, तुम बोले कि हमको काम दे दो, तो सीए इन प्रैक्टिस बोला भैया तुमको क्या आता है, अब तुम बोल दिए तुम्हारे पास था एक्सपीरियंस दो साल का, तुम फेंक दिए कि तुम्हारे पास एक्सपीरियंस है पांच साल का, तुम इसका audit किया, फलाना audit किया, ये सब ये सब किया। एक सीए तो दूसरे सीए से बात कर सकता है, उसमें तो कोई प्रोफेशनल मिसकंडक्ट नहीं है।
फिर वो सीए तुम्हारे बात करने के बेसिस पे तुमको एक काम दिला देता है। तो यहाँ पे क्या हो गया, तुमने फॉल्स इन्फॉर्मेशन दी जानते हुए कि वो फॉल्स है, तो यहाँ पे तुम क्लॉज थ्री में गिल्टी हो जाओगे, क्लॉज थ्री में गिल्टी हो जाओगे। मस्त एग्जाम्पल था ना ये। चलो आ जाओ। Part four of first schedule, जिसमें सेकंड SCHEDULE अपने बार, सेकंड क्लॉज अपने बार बार पढ़ते आ रहे हैं। The member of institute, whether in practice or not, shall be guilty of profession of other misconduct. Part one two three में प्रोफेशनल मिसकंडक्ट था, यहाँ पे क्या है, other misconduct, guilty of other misconduct. Exam में यही लिख के आना, मिस्टेक मत कर देना, फंस जाओगे नहीं तो। क्लॉज वन क्या बोलता है, अगर आप इम्प्रिजनमेंट हुए हो लेस देन सिक्स मंथ, यानी एक सीए है जिसको जेल हो गई है वेदर इन प्रैक्टिस और सैलरी, तो वो क्लॉज वन में फर्स्ट SCHEDULE के पार्ट फोर में भी गिल्टी हो जाएगा ऑफ अदर मिसकंडक्ट। और अगर मोर देन सिक्स मंथ है तो वो सेकंड SCHEDULE पार्ट थ्री क्लॉज वन में चला जाएगा, सेकंड SCHEDULE के पार्ट थ्री क्लॉज वन में चला जाएगा। या क्लॉज टू में अगर opinion of council being disrepute to the profession of ICAI, अगर प्रोफेशन या आईसीएआई को डिसरिप्यूट लेके आता है तो in that scenario clause two में हो जाएगा। ये बहुत बड़ा क्लॉज है, यहाँ पे बहुत सारी चीजें कवर हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल तुमने चेक इशू किया और वो तुम्हारा चेक बाउंस हो गया, तुम एक सीए और तुम्हारा चेक बाउंस हो गया, तो ये भी डिसरिप्यूट लेके आता है, तुमको क्लॉज टू में गिल्टी प्रूफ किया जा सकता है, तुमको गिल्टी ठहराया जा सकता है फर्दर मिसकंडक्ट। तो याद रखना चेक बाउंस नहीं होना चाहिए तुम्हारा, सफिशिएंट फंड मेंटेन करके रखना। YKS and Company, a proprietary firm of chartered accountant, was appointed as a concurrent auditor of bank. The proprietor uses his influence to get loan and thereafter fails to repay the loan. सबसे पहली बात तो इन्फ्लुएंस यूज करके तुमने लोन लिया, दूसरी बात तुम उसमें भी फेल हो गए रीपे करने के लिए, तो तुम क्लॉज टू में चले जाओगे। क्लॉज टू और पार्ट फोर ऑफ फर्स्ट SCHEDULE में तुम गिल्टी हो जाओगे, जिसकी वजह से डिसरिप्यूट लेके आते हो यार तुम, come on. Chartered accountant is expected to maintain high degree of standard और integrity even in his personal affairs. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, एग्जाम में लिखना भूलना मत, one of the most important line, ठीक है, इसको रट लो, यही बोलूंगा। Chartered accountant expected to maintain highest standard of integrity even his personal affairs and any deviation from this standard call for disciplinary action. तो तुम क्लॉज टू में चले जाओगे, याद रखना। तो यहाँ अपना खत्म होता है फर्स्ट SCHEDULE। कितना इजी था, मैंने आपको पहले बोला ज़्यादा टफ नहीं है, बहुत ज़्यादा ही इजी है। कल अपने करेंगे सेकंड SCHEDULE। तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को चाहो तो एक और बार देख लो, इस नोट्स को एक बार फटाफट पढ़ लो और इसके बाद सारे क्वेश्चन फर्स्ट SCHEDULE के बना लो सारे। कल SCHEDULE टू स्टार्ट होने से पहले, कल SCHEDULE टू स्टार्ट होने से पहले SCHEDULE वन तुम्हारा कंप्लीट होना चाहिए, याद रखना इस बात को। So that's it, thank you very much for joining in. Channel को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना अगर वीडियो पसंद आई होगी तो कमेंट करके जरूर बताना कैसी लग रही है वीडियो। और सेकंड SCHEDULE के लिए वेट करना, कल आ जाएगी और अच्छे से अपने इसको खत्म करेंगे। आपको बस ये वीडियो देखना है, नोट्स पढ़ना, क्वेश्चन बनाना, आपका हो जाएगा Professional Ethics, इससे ज़्यादा नहीं करने का नीड है, तो डरना बिल्कुल भी मत। कंपनी audit की वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, लास्ट टर्म में ही अपलोड की थी, तो कोई अमेंडमेंट नहीं है, तुम चाहो तो उसको भी देख सकते हो। तो कंपनी और Professional Ethics दोनों तुम्हारा कवर हो जाएगा। ओके, चलो bye bye, take care, have a good day ahead या गुड नाइट जो भी है, चलो बाय, टेक केयर।